हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात करें, इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, तो रिमाइंडर सेट करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं yes one of the important and popular sector के बारे में, केमिकल सेक्टर। आप सभी लोगों को पता है केमिकल सेक्टर मतलब हर किसी के पोर्टफोलियो में केमिकल से रिलेटेड कोई ना कोई स्टॉक तो ज़रूर होना ही चाहिए, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग सेक्टर ये होता है। एंड इस सेक्टर की अगर मैं बात करूँ तो गड़बड़ी फ्रॉड होने के जो चांसेस होते हैं, देखिए मैं अच्छे से सुनिए मैं क्या बोलता हूँ, वो जो गड़बड़ी फ्रॉड होने के चांसेस होते हैं वो केमिकल सेक्टर में as compare to the other sectors वो हम लोग को रिलेटिवली कम नज़र आते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि फ्रॉड होता ही नहीं है करके, ऐसे बहुत सारे केमिकल कंपनीज हैं जिनमें भी गड़बड़ी हुई थी, बट येस इनमें चांसेस बहुत कम होते हैं। क्यों ऐसा? क्योंकि केमिकल का बिजनेस खड़ा करना ये बहुत ही मतलब टफ काम होता है। पहला तो पैसा चाहिए, बहुत सारा पैसा चाहिए, एंड उसी के साथ साथ सिर्फ पैसों से काम नहीं चलेगा, आपको बहुत सारे ढेरों लाइसेंस लेने पड़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें, टर्म्स कंडीशंस, आपकी फैक्ट्री शहर से दूर रहनी चाहिए, ये सेफ्टी मेजर्स फॉलो करने चाहिए, वो करने चाहिए, उसके बाद ही आपको लाइसेंस मिलेगा। सो बहुत ही हेडेक वाला ये काम है। सो हम ज़रूर बोल सकते हैं कि ये वही बिज़नेस मतलब लोग करते हैं जिनके पास मतलब ज़बरदस्त सॉलिड पैशन होता है। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि केमिकल इंडस्ट्री से रिलेटेड ऐसी दो कंपनियां अभी मैं आपके सामने रखने वाला हूँ जो कि ऑलरेडी हम लोग को कमाल के रिटर्न्स दे चुके हैं। क्लियर डिस्क्लेमर है दोस्तों, मेरे साइड से ये दोनों कंपनियां मेरे पास है एंड अफलातून रिटर्न्स मिल चुके हैं मुझे। एंड भविष्य की भी अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो मुझे ऐसा लगता है ये कंपनियाँ हमें और भी रिटर्न्स कमा के दे सकती है। ठीक है, ऐसा ये कोई रूल नहीं होता है जो कि एक रिटेल इन्वेस्टर सोचता है कि अगर एक कोई कंपनी मान लीजिए पचास रुपये की थी, हम लोगों ने देखा था, आज वो कंपनी अगर मान लीजिए पंद्रह सौ का हो गया, ठीक है, मतलब दी एंड हो गया, अब ये कंपनी इसके ऊपर नहीं जाएगी, तो ऐसा कोई रूल नहीं है दोस्तों। वो कंपनी कितना भी आगे बढ़ सकती है, मल्टीपल टाइम बोनस स्प्लिट भी होते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें हम लोग को पता होनी चाहिए। तो चलिए शुरुआत करेंगे पहली कंपनी के साथ, एफ सी एल। कोई नया नाम नहीं है, बहुत बार मैंने ये आपके सामने रख चुका हूँ। फिनोटेक्स केमिकल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, बहुत ही कमाल का इसका परफॉर्मेंस रहा है। वॉलेटाइल स्टॉक है, बच्चों के लिए ये स्टॉक नहीं है। बच्चों के लिए मतलब क्या कि जिनको, अ, 298 का 198 होने से डर लगता है तो उनके लिए ये स्टॉक नहीं है, राइट, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हाईली वॉलेटाइल है। आप इसका एक साल का भी डेटा देखोगे तो आप चेक कर सकते हो, सडनली 198 का स्टॉक 400 हुआ था, हर कोई ज़बरदस्त खुश हुआ था, फिर वही 400 का स्टॉक वापस आ गया 200 तक। आप समझ रहे हो कितना ज़्यादा हाईली वॉलेटाइल ये कंपनी है। एक एक प्लेयर इस कंपनी का भविष्य तय कर सकते हैं।
मतलब अगर किसी एक बड़े प्लेयर के पास मान लीजिए दो लाख शेयर्स होंगे, अगर कल उसका मन हो गया कि ये मन हो गया मतलब उसको लगा कि ये कंपनी नहीं अच्छा बिजनेस कर रही है, और अगर उसने दो लाख शेयर्स बेच दिए तो सर्किट के ऊपर सर्किट, लोअर सर्किट, तो इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिल जाती हैं इन कंपनीज में। तो इसलिए कहता हूँ कि संभल कर रहना चाहिए, ये चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए, ब्लाइंडली नहीं जाना। इसके पहले भी ये कंपनी अस्सी परसेंट गिरा था, एट्टी, एटी थ्री परसेंट, आप चेक कर लेना। ये देखिए आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि कितनी भयंकर गिरावटें हम लोग को देखने को मिल जाती है। अगर मैं नॉर्मली गिरावट की बात कर लूँ तो कितना नज़र आ रहा है, सेवेंटी फाइव परसेंट। तो इसका अर्थ ये नहीं होता है कि कंपनी ख़राब हो गई करके। ये पहले ये इतना मैं बातें बताता हूँ क्यों आप लोगों को कि कंपनी कैसी है, उसका नेचर समझो, वरना तो नाम के लिए क्या है, दो सेकंड का काम है। बट इतनी सारी चीज़ें, इतनी वीडियो लंबी क्यों बनती है कि ये आपको बताने के लिए कि कंपनी का नेचर क्या है। अगर ये चीज़ें अगर आप स्किप करोगे फिर बाद में आपको दस परसेंट से अगर दिक्कतें हो जाएगी तो कैसा चलेगा। सो ये खतरों के खिलाड़ी लोगों के लिए कंपनी इतना हम लोग कह सकते हैं, चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो। रेवेन्यू की बात करेंगे तो लगातार अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। छोटी कंपनी है दोस्तों तो रेवेन्यू मतलब हम कह सकते हैं इनमें ग्रोथ बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाती है। देन नेट प्रॉफिट देखिए अच्छा खासा है, पॉइंट टू बी नोटेड दोस्तों। बीच में आप देखिए नेट प्रॉफिट कैसा गिरा था, तो ये स्टॉक सीधा आपने देखा पचास साठ सत्तर परसेंट गिर गया। तो भविष्य में भी अगर इनका नेट प्रॉफिट गिर गया तो समझ लेना चालीस पचास परसेंट की गिरावट। तो क्या आप इतना रिस्क ले पाओगे? क्योंकि ओवरऑल लॉन्ग टर्म की स्टोरी की बात करें तो कंपनी में दम है बड़ा बिजनेस करने की, बट बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स आने वाले इस कंपनी का बिजनेस होते होते। देन अगर हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न की भी बात करें तो चेक कर लेना सिक्सटी फाइव परसेंट प्रमोटर के पास ये तो चाहिए ही चाहिए। अगर प्रमोटर कम रहेंगे तो बॉस हम लोग देखेंगे भी नहीं ऐसे कंपनीज को। एफ I S की बात करें कोई नहीं रहेगा, जीरो ना के बराबर। डी I S भी कुछ ज़्यादा नहीं रहेंगे, तीन साढ़े तीन परसेंट हार्डली। देन बाकी पब्लिक के पास थर्टी परसेंट, राइट। तो हम ज़रूर कह सकते हैं बहुत ही रिस्की टाइप की कंपनी है, बट येस बैलेंस शीट की अगर हम लोग बात करेंगे कंपनी के रिजर्व्स देखिए 116, 125, 158, 199, 250, long term borrowing zero, then short term borrowing ठीक है चलता रहता है फ्लक्चुएटिंग मैनर में सात सवा सात करोड़। एंड अगर हम लोग आगे की बात करें कैश एंड कैश इक्विवेलेंट तो वो भी कितना है, कैश समवेयर अराउंड कंपनी का 33 के आसपास है। सो बैलेंस शीट आप लोगों को पढ़नी जरूर आनी चाहिए, तभी जाके ये चीज़ें समझेगी। 1979 से ये कंपनी काम कर रही है, वाटर ट्रीटमेंट में काम करती है, टेक्सटाइल है, कंस्ट्रक्शन है, fertiliser, leather, paint industry, right. And India से 50% बिजनेस होता है, बाकी 50% बिजनेस एक्सपोर्ट भी इस कंपनी का होते हुए देखने को मिल जाता है। सो ऊपर से आप देख सकते हैं कंपनी कैसी है, small cap कैटेगरी की है। तो ये पॉइंट्स हम लोग को पता होनी चाहिए निवेश करने से पहले। ऐसा नहीं कि निवेश करो और बाद में इसको चेक करो तो फिर कोई फ़ायदा नहीं। तो बहुत ही छोटी कंपनी है, बट येस इस कंपनी में बड़ा बनने का ज़रूर हम लोग को दमखम नज़र यहाँ पे आ जाता है। सो जितने इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स थे सारे मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए हैं। अगर आप चाहो तो कंपनी का ईयरली परफॉर्मेंस देख सकते हो। एक ज़माने कंपनी का नेट प्रॉफिट छः करोड़ का हुआ करता था, केवल छः करोड़, फिर आठ करोड़, फिर आठ करोड़, फिर पंद्रह हो गया, ऐसे करते करते बीस, उनतीस, देन 40, 50, 90 तक चला गया। एंड ये वाला साल देखिए दोस्तों, कंपनी अच्छा कर रही थी, 24 तक चला गया, देन सडनली कंपनी का प्रॉफिट 14 तक आ गया, इतना डाउन हो गया। मतलब दो का ईपीएस वन हो गया, 50% डाउन हो गया, शेयर भी 50%, इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा गिरा था शेयर। सो ये रिस्क आपको मैनेज करनी आनी चाहिए, तभी जाके आप इन कंपनीज में अच्छा खासा पैसा बना पाओगे। देन अगर हम लोग बात करेंगे सेकंड कंपनी जिसका नाम है Yasho industries. Yes, Yasho industry की बात करें तो बहुत ही छोटे टाइप की ये कंपनी थी, MICRO CAP थी, नैनो कैप थी, तब से हम लोग इसको देख रहे हैं। एंड तब से लेके अभी तक कंपनी ने धूम धड़ाकेदार रिटर्न्स हम लोग को दिए हैं। मतलब आप पाँच साल के रिटर्न्स देखोगे तो लिटरली आप शॉक हो जाओगे, फोर्टीन हंड्रेड परसेंट के रिटर्न्स है, खतरनाक रिटर्न्स यहाँ पे बनते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड इस कंपनी की काबिलियत है दोस्तों, ये और भी बड़ी कंपनी बन सकती है, बट इतना ईजिली आप लोगों को ये बड़े रिटर्न्स नहीं देगी, मल्टीपल टाइम आप लोगों को झटके देते रहेगी। बीच में हम लोगों ने देखा था ये भी कंपनी आराम से हम लोग को फिफ्टी सिक्सटी परसेंट गिरते हुए देखने को मिल रहा था, ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं दो हज़ार का शेयर हज़ार के करीब आते हुए देखने को मिला था। तो इतना ज़्यादा वॉलेटिलिटी हम लोग को इन कंपनीज में देखने को मिल जाती है। बट इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी खराब है करके, कंपनी बहुत अच्छी है, आप चाहो तो इसको भी स्टडी कर सकते हो। रेवेन्यू देख सकते हो कंपनी का अच्छा खासा ग्रो होते हुए देखने को मिल रहा है। देन अगर आप लोग चाहो तो प्रॉफिटेबिलिटी को भी देख सकते हो, 20 करोड़ का प्रॉफिट, 52 का प्रॉफिट, 67 का प्रॉफिट, वो भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग बात करेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न, ये वो पॉइंट है जहाँ पे मुझे कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा मिला था, सत्तर परसेंट प्रमोटर के पास होल्डिंग है, मतलब सारी चीज़ें अच्छी लगी थी। सिर्फ अगर प्रमोटर होल्डिंग अगर बहुत कम होता, 50 के नीचे होता, तो फिर मैं इस कंपनी को इग्नोर करता, बट 70% था, तो यही चीज़ ने हम लोगों को स्ट्रेंथ दी थी। उसके बाद एफ I S देख सकते हो, ना के बराबर ये ग्राफ बड़ा दिख रहा है, बट आप चेक कर सकते हो point one two. D I S की बात करें तो कितने हैं, कोई है भी नहीं डी I S, blank. Public की बात करें तो बाकी बचा हुआ अट्ठाईस परसेंट इनके पास है। सो बहुत ही रिस्की कैटेगरी में है। एंड बैलेंस शीट की भी अगर हम लोग बात करें तो रिजर्व्स भी आप देख सकते हो, 200 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स देखने को मिल रहे हैं, जो कि एक ज़माने में 30 का था, 40, 60, 162 and right now 225। Long term borrowing तो वो भी नजर आ रहा है। कर्जा होना कोई पाप होता है तो बिल्कुल भी नहीं, सही तरीके से इस्तेमाल होना चाहिए। 163 सीआर का कर्जा भी कंपनी के ऊपर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। शॉर्ट टर्म बोरिंग भी 160 के आसपास देखने को यहाँ पे मिल रहा है। And cash and cash equivalent, इतनी छोटी कंपनी है तो ज़्यादा कैश नहीं होगा, तेरह के आसपास कैश देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो कुल मिला के बात करेंगे तो दोस्तों यशो इंडस्ट्री भी इंटरेस्टिंग टाइप की कंपनी, स्पेशलिटी केमिकल में आ जाता है। फूड एंटीऑक्सीडेंट की बात करें, अरोमा केमिकल की बात करें, रबर एक्सीलेटर्स की बात करें, लुब्रिकेंट की अगर हम लोग बात करें, इन सब में कंपनी काम करती है। एंड इनमें भी एक्सपोर्ट देखने को मिल जाता है। Europe, America, Middle East, Asia की बात करें तो वहाँ पे भी इनका जियोग्राफिकल प्रेजेंस देखने को मिल रहा है। कंपनी के मार्केट कैप की बात करें, 1500% के रिटर्न के बाद कितना बन रहा है, 1900 करोड़ का मार्केट कैप। मतलब अंदाज़ा लगाइए, जब हम लोगों ने इसको बहुत ही दो डिजिट में देखा था तब ये कितनी छोटी कंपनी हुआ करती थी, ठीक है। सो अभी हम देख सकते हैं बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। फेस वैल्यू भी 10 का है, तो भविष्य में कभी बोनस स्प्लिट का भी आप चाहो तो थोड़ा सा होप रख सकते हो। देन कंपनी का नेट प्रॉफिट देखिए, पहले जितना कमाती थी कंपनी सब कुछ चला जाता था, कोई प्रॉफिट नहीं। फिर 2 करोड़ का कमाया, फिर 4 करोड़ कमाए, फिर 8 करोड़ कमाए, ऐसे करते करते 12 से 21 से 50 से 60। सो डेफिनेटली कभी ना कभी इसका भी प्रॉफिट रुकेगा एंड फिर आप देख सकते हो वापस ये कंपनी 50-60% गिर सकती है। तो इस प्रकार के रिस्क आप लोगों को ज़रूर ले, मतलब आना चाहिए, उसके साथ डील करना आना चाहिए, तभी जाके आप अच्छा खासा बिजनेस यहाँ पे कर सकते हो। डेटर्स डे भी देख सकते हो, कंपनी का अच्छा खासा हम लोग को रिड्यूस होते हुए देखने को मिल रहा है। ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी आप लोगों को सिखा चुका हूँ। डेटर्स डे क्या होता है कि पहले इन, इन्होंने कोई चीज़ बिजनेस की, उसके चलते इनको पैसे मिलते थे तो 63 डेज़ में मिलते थे, फिर उनको पैसे 74 डेज़ में मिलते थे, फिर 78 एंड राइट नाउ सीधा 59। तो जितना ये कम होता है उतना ही उनका जो पैसा रहता है वो फटाफट अकाउंट में आना स्टार्ट हो जाता है। तो जितना डेटर्स डे कम हो जाता है उतना ही हम लोगों के लिए अच्छी बात यहाँ पे होती है। सो डेफिनेटली ये कुछ छोटे मोटे चीज़ें हैं, रेशोज़ है जो कि मैंने आपको सिखा के रखे हुए थे, तो उसमें भी कंपनी अच्छा इंप्रूवमेंट दे रही है। सो इन दोनों कंपनीज को आप देख सकते हो दोस्तों, छः महीने के रिटर्न्स देख लेना, कुछ खास नहीं है। एक साल के रिटर्न्स 18% है यशो इंडस्ट्री के, एफ सी एल के, सिक्सटी वन परसेंट पाँच साल के रिटर्न देखिए, सीधा ऐसा बम धमाका 1500% के आसपास के रिटर्न एंड इसके 400% के रिटर्न। एंड डोंट फॉरगेट इस एफ, इसमें हम लोग को 50 50 60% की 70% की गिरावटें भी नज़र आती है, ठीक है। उसके बावजूद रिटर्न्स देखिए कमाल के हैं। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।